Hello friends, welcome to SSC coaching centre. दोस्तों आज मैं आपके लिए वही क्वेश्चन लेकर के आया हूं जो परीक्षाओं में बार बार पूछे जाते हैं। तो पूरा वीडियो आपको देखना है जिससे कि आपको मालूम हो जाए किस टाइप का पैटर्न एग्जाम में आता है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला सवाल है, ये सवाल अलजेब्रा का है। यदि x plus one upon x बराबर पांच है तो x square plus one upon x square का मान क्या होगा। ये बहुत अच्छा और बहुत ही बेसिक सवाल मैंने यहां पे लिया है। अब इसको करने का ट्रिक क्या है, बहुत से बच्चे तो इसे फॉर्मूले से भी करते हैं और ये ये वाला क्वेश्चन a plus B के होल स्क्वायर के फॉर्मूले से भी हो जाता है। मैंने पहले भी करके बताया था, लेकिन यहां हमको ट्रिक से करना है कि आपको करना क्या है। यहां पे ये वाली संख्या ले लेनी है। ये वाली संख्या आप ले लोगे कितनी है, पांच। ठीक है, ये वाली संख्या पांच है। अब जब ये वाली संख्या पांच है हमने ले ली और ये पावर जब दो है, याद रखना जब पावर यहां पे दो रहेगी तो इसकी पावर दो कर देंगे, माइनस दो कर देंगे। मतलब माइनस कब करते हैं ये भी चीज मैं आपको बता देता हूं अलजेब्रा में, याद रखना plus plus equal to plus होता है। आप यही तो बोलोगे प्लस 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 होता है, लेकिन अलजेब्रा में माइनस होता है। ठीक है, माइनस माइनस आप बोलोगे प्लस होता है, लेकिन अलजेब्रा में उल्टा होता है, माइनस प्लस प्लस माइनस और माइनस माइनस प्लस होता है। सॉरी यहां पे मैं आपको बता देता हूं, प्लस प्लस माइनस और माइनस माइनस प्लस। अब एक माइनस हो एक प्लस हो तो ये भी आपका प्लस रहेगा, और एक प्लस हो एक माइनस हो तो ये भी आपका प्लस रहेगा। यानी कि इसको याद रखना भी आसान है। देखो ये साइन प्लस का है, ये वाली साइन प्लस का है, यानी कि प्लस में दिया गया है प्लस में ही पूछा गया है, प्लस में दिया गया है प्लस में ही पूछा गया है, तो माइनस करेंगे। और बाद में बात की अगर दोनों जगह माइनस हो तो भी प्लस करना है, एक जगह माइनस एक जगह प्लस हो तो भी प्लस करना है, और एक जगह प्लस एक जगह माइनस हो तो भी प्लस करना है। यानी कि दोनों जगह जब प्लस होगा तभी ही माइनस करना है, बाकी की तीनों कंडीशन में प्लस करना है। ये आपको याद रखना भी आसान है। तो पांच की पावर दो का मान पच्चीस और माइनस कर देंगे उसमें से दो तो आंसर आ जाएगा तेईस। ठीक है, ये आपके सवाल का आंसर आ गया। किस ऑप्शन में है, पहले ही ऑप्शन में। ये बिल्कुल सही जवाब है। अब देखेंगे अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है a plus one upon a बराबर सात है तो a square plus one upon a square का मान क्या होगा। प्रश्न वही है जो अभी अभी हम करके आ रहे हैं, फर्क यह है कि यहां पे x की जगह a दे दिया है। ठीक है, दोनों जगह प्लस है, तो मैंने क्या बताया, ये वाली संख्या ले लो सात, और जब पावर दो है तो पावर दो दोनों जगह प्लस प्लस है तो क्या कर देंगे, माइनस कर देंगे। पिछले क्वेश्चन में बता के आया हूं अभी। तो सात की पावर दो का मान हो जाएगा उनचास, माइनस आप उसमें से कर दोगे दो, आंसर आ जाएगा सैंतालीस। ये हो जाएगा आपके प्रश्न का बिल्कुल सही जवाब। अब ऐसा ट्रिक जानने के बाद भी अगर आपने अभी तक लाइक नहीं किया वीडियो को तो लाइक कर दीजिए। अभी आगे और भी प्रश्न बता रहा हूं, लेकिन लाइक कर दिया करो भाई, प्रश्न को पसंद आया वीडियो को देख रहे हो आप तो एक लाइक तो कर दिया करो, ठीक है। चलिए अब देखते हैं अगला सवाल। अगला प्रश्न है, उस संख्या का पता लगाएं जो उनचास से जितनी अधिक है उतनी ही पिचानवे से कम है। उस संख्या का हमें पता लगाना। तो पता लगाने का मैं आपको सबसे आसान तरीका बताऊंगा। सबसे आसान तरीका यह है कि उनचास से जितनी अधिक है उतनी ही पिचानवे से कम है, तो बीच में कोई एक संख्या होगी वही बतानी है। तो बताने का सबसे सरल तरीका है कि आप इन दोनों को जोड़ के दो से डिवाइड कर दो, ठीक है। तो पिचानवे और उनचास दोनों को जोड़ के दो से डिवाइड कर दो, तो पिचानवे और उनचास को जोड़ोगे तो ये एक सौ चौवालीस हो जाएगा। दो से कर देंगे हम डिवाइड तो कितना आ जाएगा, बहत्तर आ जाएगा, यानी कि यही आंसर है। अब इसको हम चेक भी करेंगे, ठीक है, चेक भी करेंगे क्या निकल के आया भाई, बहत्तर। अब देखो ये जो बहत्तर है ये उनचास पिचानवे से कम है। कितना कम है भाई, पिचानवे से कितना कम है, कितना कम करें तो पिचानवे से मैं इसको घटा दो सीधे, पांच में से दो जाएगा तीन, नौ में से सात जाएगा दो, देखो तेईस कम है। और देखो उनचास से कितना ज्यादा है, उनचास से कितना अधिक है, उनचास से देखो कितना अधिक है, तो उनचास से अधिक के कैसे चेक करेंगे, इसमें से इसको घटा दो या फिर सीधा सीधा देख लो, ये उनचास से बीस जोड़ोगे तो उनहत्तर हो जाएगा और तीन जोड़ देंगे तेईस हो जाएगा। तो इसका मतलब ये तेईस अधिक है। तो हमसे क्या बोला था कि उस संख्या का पता लगाएं जो उनचास से जितनी अधिक है उतनी ही पिचानवे से कम है। देखो पिचानवे से जितनी कम है उतनी ही उनचास से अधिक है, पिचानवे से तेईस कम है तो उनचास से तेईस अधिक है, तो वो संख्या हमारी बहत्तर है, ठीक है। चेक भी हमने कर लिया, तो सबसे आसान तरीका है दोनों को जोड़ के दो से डिवाइड कर देना। अब देखते हैं अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है जीरो दशमलव सिक्स थ्री के ऊपर बार प्लस जीरो दशमलव थ्री सेवन के ऊपर बार का मान क्या है। देखिएगा ये बार वाला क्वेश्चन आ गया, कोई बात नहीं। अब हम इसको बताएंगे। सबसे पहली बात यह कि अगर दशमलव से पहले जीरो है तो उसका कोई मतलब नहीं है। अगर दशमलव से पहले कोई संख्या है एक दो तीन चार कुछ भी है तो उसका मतलब होता है, उसका करने का तरीका भी होता है। लेकिन जब जीरो है तो फिर भूल जाइए, फिर कुछ नहीं करना। आपको सिक्स और थ्री ले लेना है, सिक्स है और थ्री है, दोनों संख्याओं के ऊपर बार है, सिक्स और थ्री के ऊपर बार है ना, दोनों के ऊपर बार है तो बटे में दो नौ आ जाएंगे। प्लस ले लीजिए, दशमलव से पहले जीरो है तो उसका कोई मतलब नहीं, पहले ही बता चुका हूं। तो थ्री और सेवन दोनों के ऊपर बार है ना, तो बटे में दो नौ आ जाएंगे, ठीक है। चलिए तिरसठ और सैंतीस को जब आप जोड़ेंगे तो ये सौ हो जाएगा और निन्यानवे निन्यानवे दोनों कैल्शियम निन्यानवे ही हो जाएगा। तो सौ के बटे में निन्यानवे, ये आपके सवाल का सही जवाब है। सौ के बटे में निन्यानवे, बी ऑप्शन प्रश्न का बिल्कुल सही आंसर। अब देखते हैं अगला सवाल।
अगला प्रश्न है एक दशमलव दो के ऊपर बार गुने जीरो दशमलव जीरो तीन के ऊपर बार। देखिए मैंने आपको पहले बताया था कि अगर दशमलव से पहले जीरो है तो उसका कोई मतलब नहीं है, अगर कोई संख्या है तो उसका मतलब होता है, उसके करने का तरीका भी होता है। अब देखो दशमलव से पहले एक है तो पहले आप एक लिख लीजिए। जब दशमलव से पहले कोई संख्या दी जाती है तो उस संख्या को लिखने के बाद दशमलव के स्थान पे प्लस का साइन आता है। हमेशा नोट कर लेना इस बात को, दशमलव वाले स्थान पे प्लस आ जाएगा अगर दशमलव से पहले कोई संख्या है। अगर जीरो है तो कोई बात नहीं है, अगर कोई संख्या है तो संख्या को लिखेंगे और दशमलव के स्थान पे वन आ जाएगा। अब दो आ जाएगा, अब दो के ऊपर बारह है, दो के ऊपर बारह ना एक ही संख्या के ऊपर बारह तो बटे में एक नौ आ जाएगा, ठीक है। उसके बाद में देखो मल्टीप्लाई जीरो दशमलव जीरो तीन के ऊपर बारह, अब जीरो है तो जीरो का कोई मतलब नहीं है, ठीक है ना। जीरो तीन दोनों के ऊपर बारह है ना, जीरो तीन दोनों के ऊपर बारह तो बटे में दो नौ आ जाएंगे, ठीक है। नौ एक कम नौ, नौ में जोड़ेंगे दो तो ग्यारह बट्टे नौ हो जाएगा, ये ग्यारह बट्टे नौ इंटू ये जीरो तीन का मतलब तीन ही हो जाएगा बटे में निन्यानवे। अब देखो तीन से कटा दूंगा नौ को तीन बार में, ग्यारह से कटा दूंगा निन्यानवे को नौ बार में, तो ऊपर क्या बचा एक, भाई तीन एक कम तीन कटा तीन त्रिक करो, ग्यारह एक कम ग्यारह कटा ग्यारह निन्यानवे, तो ऊपर तो एक आ जाएगा, बटे में तीन निम सत्ताईस आ जाएगा। अब सत्ताईस से डिवाइड दोगे आप एक में, तो सत्ताईस से डिवाइड जब एक में जाएगा नहीं जाएगा, दस लगेगा जीरो हो जाएगा, नहीं जाएगा ना भाई, जाएगा ही नहीं, दशमलव लगेगा तो यहाँ पे क्या होगा जाएगा एक जीरो पड़ले पड़ जाएगा। अब यहाँ एक जीरो पड़ा तो यहाँ पे भी एक जीरो पड़ेगा। अब सत्ताईस से कटाओगे आप, सत्ताईस त्रिक का इक्यासी तीन बार में कट जाएगा, सत्ताईस त्रिक का इक्यासी तीन बार में कट गया। अब सौ में से इक्यासी कट गया तो बचा कितना उन्नीस, उन्नीस में जाएगा क्या, नहीं जाएगा। अब उन्नीस में क्या हो जाएगा, एक जीरो लग जाएगा तो एक सौ नब्बे आ गया। अब सत्ताईस से जब हम काटेंगे तो ये सात बार में कट जाएगा, यहां तक सात बार में। अब देखो दशमलव के बाद में जीरो थ्री सेवन किस ऑप्शन में, दशमलव के बाद में जीरो थ्री सेवन पहले ही ऑप्शन में है, तो हमारा पहला ही ऑप्शन तो सही जवाब है। क्लियर है ना सभी को। अब देखते हैं अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है, जब एक से माइनस एक बटे दो को घटाया जाता है तो हम पाते हैं, तो हमें क्या प्राप्त होगा वो पूछ रहा है। देखिए एक में से घटाना है माइनस के एक बट्टे दो को, यही तो बोला है उसने भाई, एक में से हमें घटाना है माइनस के एक बट्टे दो को, तो एक में से हम घटाएंगे माइनस के एक बट्टे दो को, ठीक है, इसी को हम घटा देंगे। चलिए अब माइनस माइनस का गुना होगा तो ये प्लस हो जाएगा, माइनस माइनस का गुना प्लस, तो प्लस का एक बट्टे दो हो जाएगा। अब दो एक कम दो, दो में जोड़ो एक तो तीन बट्टे दो हो जाएगा, कितना हो जाएगा तीन बट्टे दो हो जाएगा। अब देखो तीन बट्टे दो है किसी ऑप्शन में, सी ऑप्शन में, सी ऑप्शन हो जाएगा सवाल का सही जवाब। अब देखेंगे अगला प्रश्न।
अगला प्रश्न है, दो बट्टे पांच यदि चार बट्टे नौ के बीच भिन्न है, दो बट्टे पांच यदि चार बट्टे नौ के बीच भिन्न है, ठीक है, इन दोनों के बीच में भिन्न कौन सी है वो बताना है। ठीक है, देखिएगा यहां पे हम देखेंगे, वैसे तो पता लगाना मुश्किल है लेकिन पता लगाते हैं कैसे। देखो मैंने आपको बताया है दो बट्टे पांच और चार बट्टे के बीच में वो भिन्न पूछ रहा है, तो हम कैसे पता लगाएंगे। पहले तो इन भिन्नों को हम हल करेंगे, करेंगे कि नहीं करेंगे। अब हल जब करेंगे तो तीन बट्टे सात है, दोनों का अंतर करेंगे तो तीन और सात का अंतर आ जाएगा चार, चार अंतर आ जाएगा। अंतर से हमेशा ऊपर वाली संख्या में डिवाइड करते हैं, ऐसे यहां पे मैं अंतर करूंगा एक, अंतर से ऊपर वाली संख्या में डिवाइड, चार पांच का अंतर एक, अंतर से ऊपर वाली संख्या में डिवाइड, दो एक का अंतर एक, अंतर से ऊपर वाली संख्या में डिवाइड, एक से एक कर जाएगा एक बार में, ये कर जाएगा चार बार में, ये कर जाएगा दो बार में, और इसको जब कटाएंगे तो ये कटेगा दशमलव तीस हो जाएगा, चार सत्ते अट्ठाईस, दो बच्चे का बीस, चार पंजे बीस, इतनी बार में ये कटेगा। ठीक है, अब हम इसको हम हल करते हैं। अब हम पहले इसको हल करते हैं, तो दो बट्टे पांच है, दो बट्टे पांच है, इसका अंतर करेंगे, दो और पांच का अंतर तीन, अंतर से ऊपर वाली संख्या में डिवाइड करेंगे। ठीक है, तो जब डिवाइड करेंगे तो तीन से इसमें हम डिवाइड देंगे तो डिवाइड जाएगा नहीं, दशमलव लग जाएगा, तो ये बीस हो जाएगा, तीन छिंग अठारह, दो बच्चे का बीस, फिर से तीन छिंग अठारह। अब चार बट्टे नौ को हल करते हैं, दोनों का अंतर करेंगे पांच आ जाएगा, पांच से चार में डिवाइड देना, दशमलव लग जाएगा, डिवाइड जाएगा नहीं, चालीस हो जाएगा, पांच बट्टे चालीस। तो देखो इसका मान कितना आया, दो बट्टे पांच का मान आया मेरा जीरो दशमलव छह छह, और मेरा इसका चार बट्टे नौ का मान कितना आया दशमलव आठ, यही तो आया है। अब इसके बीच में भिन्न कौन सी आ रही है, क्योंकि मैंने ये चारों भिन्न सॉल्व करके देख ली, इन दोनों के बीच में देखो एक तो बड़ा हो जाएगा, ये भी दशमलव में, ये भी दशमलव, एक बड़ा हो जाएगा, चार भी बड़ा हो जाएगा, दो भी बड़ा हो जाएगा, तो दशमलव सात पांच, दशमलव सात पांच यही बीच में आएगा दशमलव सात पांच, क्योंकि ये क्या है दशमलव आठ का मतलब है ये दशमलव अस्सी है, तो दशमलव छह छह पिचहत्तर से छोटा है और दशमलव अस्सी पिचहत्तर से बड़ा है, तो यही भिन्न बीच में है तीन बट्टे सात, पहला ऑप्शन सही जवाब। चलिए अब देखेंगे अगला सवाल। अगला प्रश्न है, यदि किसी संख्या के तीन बट्टे चार तथा चार बट्टे सात भाग का अंतर सौ है तो वह संख्या क्या है। तीन बट्टे चार, चार बट्टे सात भाग का अंतर, दोनों का अंतर, दोनों का अंतर सौ है तो वह संख्या क्या है। चलिए अब मैं इस प्रश्न को थोड़ा सा आपको समझाता हूं। उसने बोला है यदि किसी संख्या के, हमें नहीं पता कौन सी संख्या के, जब हमें नहीं पता तो संख्या को x मान लेते हैं, तो संख्या के, के का मतलब हो गया मल्टीप्लाई, तीन बट्टे चार, चार बट्टे सात भाग का अंतर सौ है, ये है हमारा सवाल। ठीक है, सौ है तो वह संख्या यानी कि वो x का मान क्या है, उसने ये पूछा है।
इस प्रश्न को आप आसानी से कर लोगे, इसमें कोई दिक्कत आपको बिल्कुल नहीं आएगी। देखो x इंटू चार सत्ते अट्ठाईस, एलसीएम कितना आ जाएगा भाई, अट्ठाईस आ जाएगा। चार से काटो सात बार में, सात ते इक्कीस, सात से काटो चार बार में, चार चौके सोलह, बराबर सौ है ये। यही तो है प्रश्न। एक्स इंटू इक्कीस में से सोलह को माइनस कर देंगे, पांच बचेगा, पांच बट्टे अट्ठाईस आ जाएगा और बराबर कितना आपका सौ आ जाएगा। ठीक है, ये प्रश्न है। अब देखो क्या होगा, पांच से सौ कट जाएगा बीस बार में कट गया, और अट्ठाईस का मल्टीप्लाई बीस से कर दो, अट्ठाईस दूने का छप्पन और एक जीरो यानी कि पांच सौ साठ। आपका एक्स का मान कितना आ जाएगा, पांच सौ साठ आ जाएगा, जो कि हमारे पहले ही ऑप्शन में दिया गया है। तो आप आसानी से इस प्रश्न को कर पाओगे। बहुत से बच्चे ऐसे होंगे जिन्होंने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया, तो लाइक कर दीजिए और शेयर कर दीजिए, इतना काम कर दीजिए बस। ठीक है दोस्तों, धन्यवाद।